Namskar dosto, मैं हैत मोहम्मद टेक्निकल जन channel में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं ऐसे पांच ऐसे smartphone के बारे में बताऊंगा जो दस हज़ार के कम कीमत में आते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात बताना चाहता हूं, वीडियो स्किप करके मत देखिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। अगर channel को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले नंबर पे है पोको एम टू रिलोडेड। सबसे पहले बात करते हैं इसकी display की। इसमें 6.5 इंच की full H D I P S L C D display दिया गया है। इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री के प्रोटेक्शन भी दिया गया है। इसमें 60 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज़ की टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। इसकी display में कोई शिकायत नहीं होगी। इसके बैक में क्वाड कैमरा का सपोर्ट दिया गया है। इसमें thirteen plus eight plus five plus two megapixel का चार कैमरा दिया गया है। वहीं फ्रंट यानी सेल्फी के लिए एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसके बैक और फ्रंट से full H D video record कर सकते हैं। इसमें मीडियाटेक हीलियो जी एट्टी का ट्वेल्व एन एम वाला प्रोसेसर दिया गया है, जिसमें हल्का फुल्का हीटिंग हो सकता है। इसमें फिंगरप्रिंट, ट्रिपल सिम स्लॉट यानी टू सिम, एक मेमोरी कार्ड का सपोर्ट दिया गया है। इसमें three point five M M headphone jack भी दिया गया है। यह phone Android ten M U I twelve पर रन करता है। battery की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की battery दिया गया है, साथ में एटीन वाट का सब फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। लेकिन मोबाइल के साथ टेन वाट का चार्जर दिया गया है, जिसमें टाइप सी सपोर्ट भी दिया गया है। प्राइस की बात करें तो फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ यह नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का आता है। दूसरे नंबर पे है इन्फिनिक्स हॉट अलेवन। इस मोबाइल में 6.6 इंच की full H D I P S L C D display दिया गया है। इसमें 16 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिलता है। इसमें एन जी का भी सपोर्ट मिलता है। display अच्छा दिया गया है। इसके बैक में तेरह मेगापिक्सल का ए आई डुअल कैमरा और फ्रंट यानी सेल्फी के लिए एट मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फ्रंट और बैक कैमरा से फुल एच डी का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें मीडियाटेक हीलियो जी सेवेंटी का प्रोसेसर दिया गया है, जिसमें हल्का फुल्का हीटिंग भी हो सकता है, लेकिन इसमें मल्टीटास्किंग और गेमिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर, फिंगरप्रिंट और ट्रिपल सिम स्लॉट यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। यह एंड्रॉयड अलेवन पर चलता है। अब बात करते हैं इसकी battery की। इसमें पाँच हज़ार दो सौ एम एच की battery दिया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory वाला मोबाइल की कीमत नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है।
तीसरे नंबर पे है मोटोरोला ई फोर्टीन। बात करते हैं सबसे पहले इसकी डिस्प्ले की। इसमें 6.5 इंच का H D plus I P S L C D display दिया गया है, जिसमें 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। देखा जाए डिस्प्ले एक हिसाब से अच्छा दिया गया है। अब बात करते हैं कैमरे की। इसमें बैक में ट्रिपल कैमरा 48 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर वाला कैमरा दिया गया है। और फ्रंट यानी सेल्फी की बात करें तो इसमें पंच होल 8 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है। वहीं बैक और फ्रंट कैमरे से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। मोटोरोला का कैमरा अच्छा होता है। इसमें यूनिसॉक टी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर दिया गया है, जो एक अच्छा प्रोसेसर है। यह ट्रिपल सिम स्लॉट यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें फिंगरप्रिंट भी दिया गया है। एंड्रॉयड अलेवन पर रन करता है। अब बात करते हैं बैटरी की। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। इसकी प्राइस की बात करें तो फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory वाला वेरिएंट नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का है। चौथे नंबर पे आता है माइक्रोमैक्स इन टू वी. सबसे पहले इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.52 इंच की H D plus I P S L C D display दिया गया है। कैमरे की बात करें तो इसमें बैक में dual camera setup, rear 13 megapixel का और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ दिया गया है। वहीं फ्रंट यानी सेल्फी की बात करें तो इसमें 5 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिसमें बैक और फ्रंट दोनों कैमरों से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें Unisoc T six ten processor दिया गया है। इसमें फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक और 3.5 mm हेडफोन जैक भी दिया गया है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट यानी टू सिम एक मेमोरी लगा सकते हैं। इसमें पावर देने के लिए पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का आता है। पाँचवें नंबर पे है रियलमी नार्जो थर्टी ए। इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.5 इंच की H D I P S L C D display दिया गया है, जिसमें 500 की यूनिट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलता है। इसमें नॉर्मल 16 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज़ की टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। अच्छा डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसके बैग में रियल 13 मेगापिक्सल कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है और फ्रंट यानी सेल्फी के लिए 8 मेगापिक्सल दिया गया है। इसके बैक और फ्रंट से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें MediaTek Helio G eighty five processor दिया गया है। इसमें गेमिंग बहुत अच्छा होगा।
इसके real fingerprint, 3.5 mm headphone jack, triple SIM slot यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। यह एंड्रॉयड टेन और रियलमी यू आई पर रन करता है। इसमें सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी यानी छः हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है और इसको चार्ज करने के लिए इसमें एट्टीन वाट का चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है और इसके टाइप सी पोर्ट भी दिया गया है। इसका बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। इसकी प्राइस की बात करें तो यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। अगर प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो दस हज़ार के रेंज में ओवरऑल बहुत बेस्ट smartphone है। इसको हमने बहुत से मोबाइल मन से चुन के इसको निकाला है, जैसे कैमरा, बैटरी या अदर डिस्प्ले, किसी चीज़ में देखा जाए तो दस हज़ार के रेंज में सबसे बेस्ट smartphone माने जाते हैं ये। अभी आपको पांच ऐसे smartphone के बारे में बताया है जो कि दस हज़ार से कम प्राइस में आते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिए।